Shorthand dictation book exercise 54 outline provided है। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन किसी आउटलाइन को बनाने में होता है या कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अभी हम dictation को शुरू करते हैं। सो स्टार्ट। शिक्षा की प्रगति और देश की बेकारी को मामूली तौर पर देख कर कहा जाता है कि पढ़े लिखे युवकों की दशा अच्छी हो ही कैसे सकती है। एक तो शिक्षित युवकों की भरमार और दूसरे व्यापार, उद्योग धंधों और नौकरी की गिरी हालत बेकारी की भारी जटिल समस्या बनाए है। एक तो यह है ही, दूसरी खेती की बर्बादी यानी नब्बे प्रतिशत किसान जो गांवों में रहते हैं उनकी दशा देखकर हम कह सकते हैं कि यदि खेती तथा देसी व्यापार आदि में किए जाने योग्य सुधार शीघ्र न किए गए तो ऐसा न हो कि कुछ दिनों के बाद देश में आतंकवाद की लहर उठ पड़े। इसमें संदेह नहीं है कि कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने जो कुछ किया है वह जहाँ तक हो सका है किसानों की भलाई के लिए किया है और इसमें संदेह करने की कोई आवश्यकता नहीं है कि जितने समय के लिए ये नियुक्त किए गए हैं यदि उतने समय तक रह गए तो देश के बड़े बड़े सवाल हल करने का भरसक प्रयत्न होगा। आजकल सिर्फ शिक्षा के होने या ना होने से खास मतलब नहीं, किंतु सबसे बड़ी बात यह है कि पढ़े लिखे लोग और बेकार न बैठने पावे। क्या हम नहीं कह सकते कि बेकारी का संबंध देसी व्यापार आदि से है, जिसकी जिम्मेदारी सरकार पर बहुत अधिक है। क्या हम नहीं कह सकते कि विदेशी सरकार से इस विषय में कुछ नहीं हो सकता? यथार्थ में मैं कह देना चाहता हूँ कि हमारे औद्योगिक और व्यापारिक पतन का कारण हमारी दासता है। अतः सबसे बड़ी बात यह है कि देश स्वतंत्र हो। यदि तुमने जापान की उन्नति को देख लिया है, जर्मनी के उत्थान को समझ लिया है, तो क्या तुम कह सकते हो कि दासता की बेड़ियों से मुक्त भारत भी देश की बेकारी, अशिक्षा आदि छोटे छोटे सवालों को हल ना कर सकेगा? अतः जैसा पहले कहा जा चुका है, हमारी सबसे बड़ी और जटिल समस्या स्वतंत्रता है। सारांश यह है कि देश स्वतंत्र होने पर हमारे सारे राष्ट्रीय प्रश्न आप से आप हल हो जाएंगे। dictation को पढ़ के मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने वर्ड्स मैनेज किए। 337 वर्ड्स की dictation थी, तो आपने उन 337 वर्ड्स में से कितने वर्ड्स को लिखा है, ताकि आप खुद एनालाइज कर पाएँ कि आप किस लेवल पर हैं और आपको किस लेवल की प्रिपरेशन करनी है। आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम होती है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करूंगी, कोशिश करूंगी उसका शॉर्ट सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करूं। होप ये वीडियो आपकी shorthand स्टडीज़ में हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपकी shorthand स्टडीज़ में हेल्पफुल रहता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Keep learning, keep watching, stay connecting. Have a good day.